आज माननीय प्रधानमंत्री जी का जो लेक्चर था वो बहुत ही महत्वपूर्ण था। विकसित भारत की कल्पना हम करते हैं, मगर आज उसके अंदर एक जोश भरने का काम जो प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने किया, उससे हम सब तैयारी कर रहे हैं कि हम जैसा कि उन्होंने मार्गदर्शन किया है उसी के हिसाब से आगे चलें और इस विश्वविद्यालय को भी बुलंदियों तक पहुंचाएं। उनकी कल्पना जो है वो बिल्कुल सही है जब वो कहते हैं कि पिछले दशकों में, पिछली दहाइयों में दूसरे देशों ने बहुत तरक्की की, मगर ये 21वीं सदी, ये 21वीं शताब्दी ये हमारी है, ये भारत की है। और इस शताब्दी को उन्होंने कहा कि ये अवसर है हमारे लिए और इस युवा भारत के लिए जो भी Education से अपना वास्ता रखते हैं, जिनका भी यूनिवर्सिटी से, कॉलेजेस से और एकेडमिक इंस्टीट्यूशन से कोई रब्त है, वो सब मिलजुल कर युवा भारत की और युवा भारतीय होने की एक पहचान बनाएं और इस देश को 2047 तक युवाओं का देश बनाएं। इसके अंदर वो काम करें कि जो दोनों तरह से हमारे लिए, चाहे वो, अ, इनोवेशन की फील्ड हो या हमारे अपने जो पुराने कर्तव्य और उसका पालन हम करते आए हैं उसको साथ में लेकर चलना हो, तो ये सशक्त करें और इस शक्ति के लिए भरपूर प्रयास करें ताकि भारत पूरे ग्लोब के अंदर अकेला दिखाई दे। और हम भी ये दृढ़ क-, संकल्प करते हैं कि आने वाले दिनों में मौलाना आज़ाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी ये भी कांधे से कांधा मिलाकर चलेगी, आगे बढ़ेगी। और इसके लिए हमारे बहुत सारे जो सीनियर प्रोफेसर्स थे उन्होंने राजभवन में जाकर माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी का ये लेक्चर सुना और उसमें वो हाजिर थे। इसी तरह हमारे कैंपस में भी, हमारे यहाँ IMC के ऑडिटोरियम में ये इस प्रोग्राम का आयोजन हुआ और माननीय प्रधानमंत्री की पूरी बातें हमारे टीचर्स ने, हमारे नॉन टीचिंग स्टाफ ने और ख़ास करके हमारे स्टूडेंट्स ने सुनी और वो मंत्रमुग्ध हो गए। हम कल्पना करते हैं कि माननीय प्रधानमंत्री जी ने जो कुछ कहा है वो आने वाले दिनों में सच साबित होगा। धन्यवाद।